दर्म प्रिवी सजनों तथा मानव कहलाने वालों मैं बहुत पहले से कहता आया हूँ सुनाता और बताता आया हूँ कि आखिर मानव समाज में ये बैमनस्ता मानव समाज में ये जगड़ा विबाद किसने फैलाया है तो इस संदर में हमारे मानिये पहलो अंधरमबिर जी कुरान की कुछ आयतों को कोड करते हूँ उसके अर्थ को बतला रहे हैं जिससे आप लोग भी चिंतन और विचार करेंगे रही बात कि उस काल के लिए और इस काल के लिए ये बहाना चलने वाला नहीं है उस काल के लिए था इस काल के लिए नहीं है तो इसका मतलब अल्ला को जانकारी नहीं है पहले सी किया आगे जाकर कि इसकी कोई हूप योगिता नहीं रहेगी तो ये सब अनुविक गिता वाली बात है इसलिए मैं निविदन कर रहा हूँ अगर यही बात है तो फिर अल्ला तो वाल्ला ला युखबू फसाद भी कहा है कि अल्ला ताला पसद नहीं करते हैं दुनिया में फसाद पहलाने वालों को और दूसरी और अल्ला ताला फिर प्रिणा दे रहे हैं गैर मुस्लिमों को कतल करो और यह भी सुल लिया आप लोगों ने कि जब तक काफिर या मुश्रिक की लड़की जब तक वो इमान न लाए इसलाम सीका न करे तब तक उससे निकान न करो तो आज जो यत्रतत हो रहा है वो नतीजा यही कुरान है इसलिए संपुन विश्व के आंगन में मानव कहलाने वारों को कुरान क्या है कुरानी सिक्षा क्या है इसको जानना आज के लिए बहुत जरूरी है इसलिए बहुत छोटा सा विचार मानिय धरमीर जी ने आप लोगों के सामने प्रस्तुत किया है उसको सुनिये समझिये और इसलाम जगत के आलिमों से उन्होंने सवार उठाया है कि इसलाम जगत के बिद्वान इसका जवाब दे अगर जवाब देने के वो गाइल है जवाब देने के वो अधिकारी बन रहे है जवाब उनके पास है तो बराए महरवानी जवाब दें लेकिन मेरा सवाल ये है कि आप जवाब दें मैं सवाल करूँ ऐसा वीडियो वीडियो खेल खेलना नहीं है सामने आकर के डिवेट करें दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा मैं तो किवल एक ही शब्द को पकल रखा हूँ कि कुरान को कोई कलाम उल्ला सिद्ध करके दिखाए कुरान को कलाम उल्ला सिद्ध करना और अन्दिकार में प्रकाश को ढूनना दोनों बराबर रहे आज तक कोई आया नहीं जो आया वो मुँ के बल गिरा अब तक 16 डिवेट मेरा हो चुका है इसलाम जगत के विद्वानों से और उन विद्वानों में जिनों ने कुरान का हिंदी अनुबाद किया है मौलाना फारुक खान मैं कई बार बोल चुका हूँ उनके साथ भी मेरा डिवेट हुआ है मैं चार सवाल कियाता है एक कभी जवाब वो नहीं दे पाए तो खेर कोई भी आना चाता है विद्वीडियो विद्वीडियो खेल मत खेले डिवेट के लिए स्वागत है आईए अगर आप एच्छुक है कि सही अर्थों में इसलाम का बोल बाला हो तो इसलाम का बोल बाला होने के लिए आप लोग आएए डिवेट के लिए समय दीजिए लेकिन शर्त यह है कि स्टैम पेपर में लिखा पड़ी करके हम डिवेट करेंगे ताकि कोई उसको इंकार न कर पाए कोई मुकरने न पाए कोई उसको डिनाई न कर पाए इसलिए हम हार गए तो हम सिकार करेंगे आपकी इसलाम को और आप हार गए तो वैदिक धर्मी बनना मिला किवल दो टुक की बात है और दो टुक की बातों को मैंने आप लोगों तक पहुचाया है सबी दोस्तों का नमस्ते और इसलाम के आलिए को इस पे से नमस्ते का जब सबस्वार उनसे पूशा जारा है तो नमस्ते उनको भी मेरा बनता है प्यार के साथ में मेरा जवाब दे उनसे भी है और कुछ सेकुला नहीं है उनसे भी है दोस्तों आपने देखा होगा कि कुछ मुस्लमान युवक गैर मुस्लिम युवतियों को प्यार में फसाते हैं और उसके बाद फिर नाम बदल के जूटे नाम रखे कुछ भी करके उन वो कहा जाता है कि पैसा भी मिलता है इस बात के लिए वो कहा जाता है कुछ मीडियों आई उनसे पता चलता है लेकिन वो मालिया कोई गैर मुस्लिम है साधी करके आराम से क्यों नहीं रहते उसका कारण है सुरा बकर आयत नंबर 221 में साब साब अल्ला ताला ने कहा है कि अगर तुमें मुश्रिक लड़की आओ कि अच्छ लगती हूं तो जब तक उनसे साधी ना करो निकाह न करो जब तक वे इमानवाली ना हो जाए उनको पहले इमानवाली बनाओ यानि के पहले इसलाम कबूल कराओ ये अल्ला का हुक्म है और उसके बाद उससे साधी करो दूसरी बाद आपने देखा होगा कि कोई जो गैर मुस्लिम जो एगर मुस्लमान लड़की से प्यार करता है तो जाज़ता है लोगों को मार दिया जाता है कुछी लोग है किसी कारण वालो बच जाते हैं नहीं तो जादे लोगों मार दिया जाता है वो ही सुरा मकर की आयत नमबर दोस्तों किस में अल्ला तला कहते हैं कि अपनी ओरतों से ए इमान वालो अपनी ओरतों से मुस्रिकों को साधी करने ना दो जब तक कि एमान ना लिया है जब तक वे मुसलमान ना बन जाए अपनी अवर्तों लड़कियों से मुस्लिकों को साधी करने ना दो गैर मुस्लिकों को साधी करने ना दो ये हुकम किसका है? अल्ला का पालन होता है अल्ला का और अल्ला पालन ने ही कहा है कि जो काफिर है वो बाजवर कता ले दो यानि कि उसको मानने का हुकम है अल्ला का तो अगर जो नहीं मानते हैं, उनको मार दिया जाता है, अगर मुसलिम लड़कियों से कोई प्यार करता है, उसको मार दिया जाता है, और जो लड़की जो है निकाह नहीं करती, प्यार में पसके साधी कह लेती है, लेकिन मुसल्मान नहीं बनती है, उनको मार दिया जाता है, ये तो मैंने बता दिया सुरा बकर से किस तरह से निकिता बिटिया के अथ्या हूई है, किसी साथ से राहूल राजबुत की अथ्या हुई है, ये अथ्या कारण है, दूसरी बात मैं आप पो बता रहा हूं, सुनेंगे, अगर उन्हें अल्ला ताला पर नभी पर और जो उतारा गया है उस पर इमाल होता तो ये काफिरों से दोस्ती ने करते हैं लेकिन उन में से जादर तर लोग दुराचारी है यानि काफिरों से दोस्ती करने के लिए बना किया है उसके लिए सुरा बकर की मैंने नोट बनाए हुए है कुरान से ही आप देख लेना सुरा निस्ता की आयत नमबर 144 सुरा निस्ता आयत नमबर 144 में अल्ला ताला कहते हैं 144 में खुद अल्हत आला का फरमान है ये वो किशे का ने चुक्षिओक अल्हत कल्म है कहते हैं हे इमानवालो इमानवालो को छोड़कर काफिरों को दोस्तने बनाऊ क्या तो गया तूम यह चाखे हो कि अपने उपर अल्हत आला की खुली हुज़़त कायम कर लो यानि कि अल्ला ताला नराज हो जाएंगे अगार आप जो है काफिरों मुस्लिमान को छोड़कर गया मुस्लिमों को दोस्त बनाऊगे ये सारी बाते में से सुरू होती है अब आती है आपने देखा होगा सुरा 5 की आयत नमर 32 यानि कि सुरा मायदा की आयत नमर 32 में आल्ला ताला जो है कि एक आयत आया उसको ये दिखाते हैं दिखाते फिरते हैं कि देखो पुरान में ये आया आया एक का कतल कर दिया तो सारे जहां का कतल कर दिया इतना पाप है एक को बचा लिया दूसारे जार को बचा लिया इतना बड़ा पुम्या है तेखो यह आया या उसको इदिखाते फिरते दिखाते फिरते और गुम्रा करते लोगों को लेकिन उससे आगे कि आयत यह पांच-33 में बताते मैंने पहले भी एक वीडियो में बताए यह क्यों नही मैं रचब कर दिया और पवांच तैस से क्या कह रही ऑनला की जो रसुल से रहाँ ऑनला को आनला का कि अल्ला कहा हुआ अल्म कि अध्या इसको अभाड़ को उसके बाया हाथ का टो दाया हाथ पैर काटो नाइस साहर काटो बाया हाथ काटो यानि के उसको बहुत मोरी मौत दो ऑ है को अके में तो अल्ला ज्यू ज्यान्येट में डालने वाला ही पूर जैन दिर्शी जहन्य में रहेगा अब सवाल मेरा मुस्לिम आली ऌसे है西 वैं woah मुस्लिमा नीमों पांच 20.50 पर तो अल्ला एक मिνट में बैला वतल जाता है और पांच- Sorry त्हीस में क्या हो गया कि कहघार रसुल से अर लड़ाई जो करेता है अब अगर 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 अन्ध्यदा को बनाने वाला है तो इससे दुन्यदा का कोई मुझष्य की आम है यह लड़ाई करने की वह साथ में रसुल को भ तो यहां सुरा प्तिर पांच अर पांट एव्या आलिमों यह बता दो कि अल्ला का राम से लड़ा करें अल्ला से लड़ाई करें अंग्सान आंगी दुनिया का प्राने व्ला हो यानिके अल्ला वैंड-घूट अब कोई ओर अल्ला है बिस्म आल्ला है रह्मान रह्म से भी थाभवत होता है कोई और अज़ और अज़ा, और अज़त अज़ा के लिए और अज़ा Nacht कर ला गません अज़ा कि अज़ embridisha, छोरू करता है। ऐसे ही जो सुरह फात्या है अर्हम्दुल्लाह रबिल आल्मीन ये तारिफ जो है उस खुदा के लिए अल्ला के लिए किस के लिए अगर अल्ला कह रहा है तो किस अल्ला के लिए कह रहा है बताईए आप जवाब दीजिए इसलाम के आलिम किसके लिए कह रहा है आप जवाब दे छोड़ फेला रहे हैं सत्ते क्या है हमारा अदेश से आप लोगों से बिलती प्राथन आलिमों से ये है कि मन में एक जिग्या सा उठी कि ये पूछा जाए कि आलिम जवाब दे कि अल्ला से कोई मुनुश्य रणाई कर सकता है अगर अल्ला दुनिया का बनाने वाला है तो इसका मतलब जो अल्ला कुरान का है साबित होता है कि दुनिया का बनाने वाला है यह नहीं, चुकि कितने आयते आती हैं अल्ला को यह विस्वाज बिनाने के दिए अल्ला को कसम खानी पड़ती है हाथ तेवे घोडों के कसम सूरज चाण की कसम क्यों है, अगर अल्ला सब कुछ करने वालों से कसम खड़ेगी, क्या जूद वो साबित नहीं का सकता इसलिए सवार खड़े होते हैं कुरान पर अल्ला पर तो मेरे इसलाम के आलिमों आप से प्रात्ना है कि संका का समधान करने की कुशिश करें नमस्ते जी धन्यवाद सभी को इस रोडियों को देखें और जादे तर विद्वानों लोग आलिमों तक कुछ आए ताकि हमेश का जवाब मिल सके जवाब की उम्मीद में इंतिजार में पहलवान धर्मवीर सिंग तन्यवाद दोस्तो